jadui masala. एक शहर में प्रिया अपने मम्मी पापा के साथ रहती थी। उसके पापा एक दूसरे शहर में बिजनेस करते थे। प्रिया बहुत ही घमंडी लड़की थी। एक दिन उसके पापा पिंकी को अपने साथ ले आए। पिंकी सूट सलवार पहने हाथ में छोटी सी बैग लेकर गर्दन झुकाए खड़ी थी। पापा, ये लड़की कौन है?
बेटा, ये हमारे दूर के रिश्तेदार की बेटी है।
तो ये हमारे घर क्यों आई है?
पहले आकर बैठने तो दो।
ठीक है पापा, लेकिन इस गवार को देखकर मुझे बहुत डर लग रहा है।
प्रिया बेटा, ऐसा नहीं बोलते हैं, वो गांव से है।
तभी प्रिया की मम्मी सुषमा भी आ गई। मम्मी देखो ना, पापा ना जाने किसको उठा लाए हैं।
अरे सुषमा, प्रिया इतनी बड़ी हो गई है, लेकिन इसमें बिल्कुल भी अकल नहीं है। ये मेरे दोस्त की बेटी है, इसके मम्मी पापा अब इस दुनिया में नहीं रहे।
अच्छा, तो ये घर नहीं धर्मशाला है, जब भी जिसको चाहो ले आओ।
अरे जब इसका इस दुनिया में कोई है ही नहीं तो कहाँ जाएगी बेचारी? इसके पास जो प्रॉपर्टी है उससे इसकी शादी कर देंगे।
जैसे तैसे प्रिया और सुषमा ने पिंकी को रखने के लिए हाँ की और पिंकी भी अब उनके साथ रहने लगी। आंटी जी, मुझे कहाँ सोना है? हाँ हाँ, तू यहाँ सोने ही तो आई है, अब हमारे सिर पर सो जा। प्रिया, इस गवारिन को इसका कमरा दिखा दे। प्रिया ने पिंकी को नौकरों वाले कमरे में ले जाकर छोड़ दिया। ये तेरा कमरा है, और हाँ, इस कमरे के ऐश और आराम देखकर तू इसमें ही मत सोती रहना, बाहर भी आ जाना, क्योंकि घर के सभी काम तुझे करने हैं। ठीक है दीदी। पिंकी अपने माँ पापा को याद करके चुपचाप सो गई। अगली सुबह उसकी आंख खुली तो वह तुरंत उठकर बाहर गई और वहां पहले ही सुषमा और प्रिया नाराज होकर बैठी थी। आइए आइए महारानी जी, जाओ महारानी के लिए कोई कुर्सी ले आओ और चाय नाश्ते का इंतजाम करो। क्या हुआ आंटी? सच में कितनी भोली बच्ची है, कुछ पता ही नहीं। अरे तेरी समझ में क्यों नहीं आता कि तू यहाँ की नौकर है और तुझे जल्दी उठना होगा और हमारे जगने से पहले ही सारा काम करना होगा। तभी वहां प्रिया के पापा भी आ गए।
प्रिया बेटा, मैं दो दिन के लिए शहर से बाहर जा रहा हूँ, और हाँ, पिंकी का ख्याल रखना, मैं वहां से आकर तुम्हें एक सरप्राइज दूंगा, ठीक है?
ऐसा कहकर वो चले गए। देख पिंकी, पापा तुझे इस घर में लाए थे, तो अब तू ज्यादा सहानुभूति मत दिखाना, क्योंकि वो तो यहाँ से जा चुके हैं। ठीक है, दो दिन तक हमारी भीगी बिल्ली बनकर रहना। <laughs> प्रिया, मैंने बाहर कुछ सुना था और बाहर दीवार पर एक पोस्टर चिपका है, वो जाकर पढ़ तो आओ। प्रिया और पिंकी दोनों घर के बाहर उस पोस्टर को पढ़ने गई। उस पर एक प्रतियोगिता के बारे में लिखा था। प्रिया उसे पढ़ती है।
राजघराने के राजकुमार विदेश से पढ़ाई करके अपने घर लौट रहे हैं, जिसके लिए शहर में एक प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। प्रतियोगिता मसाले से स्वादिष्ट खाना बनाने की होगी। जिसका भोजन राजकुमार को पसंद आएगा उसको विशिष्ट पुरस्कार दिया जाएगा और पूरे शहर में उसे सुपर शेफ घोषित किया जाएगा। प्रिया ये पढ़कर खुशी से झूम उठी और जल्दी से अपने मम्मी के पास आई। मम्मी, मैं तो अच्छा खाना बनाती हूँ, अब मैं ही बनूंगी सुपर शेफ। मुझे भी इस प्रतियोगिता में भाग लेना है। प्रिया और सुषमा हंसने लगे। कोई नहीं, बेचारी इसको भी अपने मन की कर लेने दो। ठीक है पिंकी, तुम भी कल इसके साथ चली जाना और सुपर शेफ बनने के सपने मत पालना, क्योंकि वो तो प्रिया ही बनेगी। <laughs> अगले दिन पिंकी और प्रिया राजमहल पहुंच गई। वहां जाकर उन्होंने देखा कि वहां बहुत सारे लोग प्रतियोगिता में भाग लेने आए हैं। प्रतियोगिता शुरू हुई और सभी ने अपने अपने मसाले डालकर भोजन बनाया। तभी एक आवाज आई,
सभी प्रतियोगी अपना बनाया हुआ भोजन थाली में परोसकर खड़े हो जाएं। राजकुमार एक एक का भोजन आकर देखेंगे।
प्रिया और पिंकी भी अपना बनाया हुआ भोजन लेकर खड़े हो गए। पिंकी का नंबर सबसे अंत में था। राजकुमार सभी का भोजन चखने लगे और पिंकी के पास आकर रुक गए।
मैंने इतनी सारी थालियों से भोजन चखा है, लेकिन तुम्हारा सबसे अलग है, बहुत स्वादिष्ट है। तुम ही हो आज की सुपर शेफ।
राजकुमार ने पिंकी के नाम की घोषणा कर दी और प्रिया यह देखकर बहुत बुरी तरह चिढ़ गई। इसलिए पिंकी ने जानबूझकर हार जाना चाहा और राजकुमार से कहा, राजकुमार, ये भोजन जरूर मैंने ही बनाया है, लेकिन इसमें एक jadui masala पड़ा है, तो मैं विजेता बनने की हकदार नहीं हूँ।
jadui masala? लेकिन कैसे?
राजकुमार, जब मैं और प्रिया राजमहल आ रहे थे तो रास्ते में एक बूढ़ी औरत की मदद की ज़रूरत थी। प्रिया आगे आ गई, लेकिन मैं पीछे रुक गई, इसलिए उस बूढ़ी औरत ने मुझे jadui masala दिया।
ये तो और भी अच्छी बात है। तुम अच्छी कुक होने के साथ साथ दयालु, ईमानदार और नेक दिल हो। अब मैं तुमसे विवाह करना चाहता हूँ।
पिंकी की ईमानदारी और दयालुता ने उसको बेघर से एक घर दे दिया और उसका विवाह बड़ी धूमधाम से राजकुमार के साथ हो गया। वहीं दुष्ट प्रिया और उसकी मम्मी के हाथ खाली थे।